Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Rane Holdings Limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। स्टैंडर्ड ऑन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। साथ में कंपनी की ओर से सेवनटीन रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड यहाँ पे रिकमेंड किया गया है, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे। तो गाइज हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे। लैक्स में नंबर्स दिए गए। इनकम में 948 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 905 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 791 करोड़ का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 890 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 845 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 759 करोड़ के एक्सपेंस होते हैं। यहाँ पे गाइज क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है बहुत ज़्यादा, जबकि इनकम में तो इंक्रीज है लेकिन एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ, जिसके कारण ऑपरेटिंग प्रॉफिट में गिरावट आया है 57 करोड़ का। पिछले क्वार्टर में 60 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 32 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, जो कि quarter on quarter year on year बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे गाइस कंपनी का एक्सेप्शनल आइटम्स में भी खर्च हुआ है, जो कि 42.8 करोड़ का, और ये भी कारण गाइस कंपनी के प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा गिरावट आने का। और पिछले क्वार्टर में 13 करोड़ का ही जो सो ऐड किया गया था, जिसके कारण प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा गिरावट आई है, जो कि यहाँ पे जॉइंट वेंचर से कंपनी के उनके मतलब कि शेयर्स में प्रॉफिट इस बार जैसे लॉसेस देखने को मिला, जिसके बाद यहाँ प्रॉफिट गिर के 14.5 करोड़ पे आया और प्लस एक्सेप्शनल आइटम्स में 11 करोड़ का फिर से खर्च हुआ, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट गिर करके 3.4 करोड़ पे आ चुका है, जो कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। और अगर हम इसका नेट प्रॉफिट देखें तो यहाँ पे कंपनी को लॉसेस हुआ, क्योंकि टैक्स भी इस बार कंपनी को बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा 11.5 करोड़ का, जिसके बाद यहाँ पे लॉसेस हुआ 8 करोड़ का। पिछले क्वार्टर में 51 करोड़ का प्रॉफिट था और मार्च 22 क्वार्टर में 12 करोड़ का लॉसेस था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा फॉल है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में लॉसेस रिकवर किया है। ईपीएस निकल के आया है 13.2 रुपीज़ का। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा फॉल है, ईयर ऑन ईयर में रिकवर करता हुआ देखने को मिला है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो कंपनी का रिजल्ट एवरेज है, क्योंकि इनकम तो अच्छी ग्रोथ हो रही है लेकिन एक्सपेंस यहाँ पे लॉसेस बहुत ज़्यादा हुआ है कंपनी को कंसोलिडेटेड में। अगर स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को हम लोग कवर करें तो इनकम में 25 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 23 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 21 करोड़ का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 15 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 14 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 11 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। यहाँ पे एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इनकम ज़्यादा एक्सपेंसेस हुआ है। प्लस यहाँ पे एक्सेप्शनल एक्सेप्शनल आइटम्स में 2.9 करोड़ का खर्च हुआ, इसके कारण प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा गिरावट आई, जो कि इस बार का नेट प्रॉफिट निकल के आया है गाइस इस बार 5.4 करोड़ का। पिछले क्वार्टर में 7.4 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 8.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। ईपीएस 3.84 रुपीज़ का है, quarter on quarter year on year में बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं कंपनी का रिजल्ट जो है बहुत ही एवरेज है, क्योंकि प्रॉफिट तो लगातार ग्रोथ हो रही है, लेकिन एक्सपेंसेस और एक्सेप्शनल आइटम्स वगैरह ज़्यादा खर्च होने के कारण कंपनी का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा गिरावट आ रही है। तो अब हम लोग जो है वीडियो को ही प्रेजेंट करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.